जो रिपोर्ट छापी जा रही है अखबारों दारा, न्यूज वेबसाइट द्वारा, न्यूज चैनल्स द्वारा, वो सरासर गलत और बेबुनियाद है कहीं पर भी मेरा नाम बतौर अक्यूस्ट, बतौर सस्पेक्ट या बतौर विटनेस ना भ्यूक्त के तौर पे, ना गवा के तौर पे, ना संदिक द्विक्ति के तौर पे, कहीं पर भी नहीं लिखा गया है देश के कई बड़े मीडिया हाउसेज ने मेरे नाम की और मेरे मेरी छवी की हानी पहुंचाने की कोशिशें की हैं सही खबर छापें नहीं तो मुझे मजबूरन कानूनी कारवाई करनी पड़ेगी जो सुभा से खबरे दिखाई जा रही है वो सरासर गलत और जूठी और बेबुनियाद हैं इन्फोर्स्मेंट डरेक्टरेट की किसी भी जांच में आज तक जब से इन्फोर्स्मेंट डरेक्टरेट बनी है और खास करके यह जो ongoing investigation Delhi exercise matter में चल रही है कहीं पर भी मेरा नाम बतौर accused बतौर suspect या बतौर witness ना भ्यूक्त के तौर पे ना गवा के तौर पे ना संदिख्द व्यक्ति के तौर पे कहीं पर भी नहीं लिखा गया है जो report छापी जा रही है अखबारों दारा, news websites द्वारा, news channels द्वारा वो सरासर गलत और बे बुनियाद है एक किसी meeting का reference दिया गया है कि कोई बैठक हुई थी उस बैठक में कहीं लोग शामिल थे और उसमें कहीं मेरे नाम का जिकर किया गया है लेकिन मेरा नाम कहीं पर भी बतौर accused, बतौर witness या बतौर suspect कहीं पर भी नहीं है तो सबसे पहले मैं हाद जोड़के अपने मीडिया के साथियों से दर्ख्वास्त करना चाहूंगा, बेंती करना चाहूंगा कि एक इनसान की छवी, उसकी goodwill, उसकी credibility सारवजनिक जीवन में बहुत जद्दो जहद से, मेनत से, खून पसीने से बनती है किसी की भी reputation को इस प्रकार से हाम करने से पहले journalistic norms ये कहते हैं कि आपको कम से कम मुझसे एक response तो लेना चाहिए था मुझसे पूछना तो चाहिए था कि आपका नाम आगे, आपको इस पर क्या कहना है मैं सपश्टी करन देता लेकिन बिना मुझसे कोई भी जवाब मांगे हुए देश के कई बड़े media houses ने मेरे नाम की और मेरे मेरी छवी की हानी पहुँचाने की कोशिशें की हैं मैं आपसे एक बार फिर हाज जोड़कर विनिती करना चाहूँगा कि आप इस चीज को clarify करें जो गलत खबर चापी है उसे विड्रॉ करें सही खबर चापें नहीं तो मुझे मजबूरन कानूनी कारवाई करनी पड़ेगी उन तमाम अखबारों के खिलाफ या media houses के खिलाफ जिन्होंने मेरे नाम को तोड मरोड कर ऐसे दिखाया है कि नजाने मैं कौन सा बड़ा घोटाले बाज हूँ मैंने कितने करोडों का घोटाला कर दिया हो और मैं इस पूरे कई मुकदमों में या कई ED की कंप्लेंटों में अभियुक्त के तोड़ पर मेरी भूमे का enforcement director ने court के सामने रखी साथियों यह जो पूरी कारवाई है जो यह पूरी investigation पिछले करीब करीब एक साल से चल रही है यह सरासर राजनेतिक है और politically motivated है और इसका लक्ष बस इतना है कि आम आदमी party को खतम करो अर्विंद केजरिवाल को खतम करो और शायद आज BJP मेरे नाम का दुश प्रचार करने की मेरे नाम की और मेरी छवी को हानी पहुचाने की कोशिशे कर रही है इसलिए क्यूंकि रागव चड़ा अर्विंद केजरिवाल का सच्चा सिपाई है इसलिए क्यूंकि आम आदमी party अर्विंद केजरिवाल जी की नेत्रित्व में लगातार बढ़ती जा रही है वो अर्विंद केजरिवाल जी ने मुझे जिम्मेदारी दी अर्विंद केजरिवाल जी के नेत्रित्व में हम सब के मेनत से आम आदमी party की सरकार पंजाब में बनी मुझे गुजरात में भी आम आदमी party ने जिम्मेदारी दी मेरे नेता अर्विंद केजरिवाल जी ने जिम्मेदारी दी बतावर सह प्रबारी मैंने गुजरात में भी काम किया और हमारी सब की मेनत की बदौलत अर्विन केजरिवाल जी के नेत्रित्व की बदौलत हम गुजरात के चुनाफ से राष्टे पार्टी बने नैशनल पार्टी बने आज अर्विन केजरिवाल जी के एक-एक सिफाही को हानी पहुंचाने के लिए इस प्रकार से दुश्प्रचार किया जा रहा है मकसद सिरफ एक है आम आदमी पार्टी को खतम करो अर्विन केजरिवाल को खतम करो क्योंकि भारतिय जंता पार्टी इस बात को जानती है कि अगर BJP का कोई काल है तो वो अर्विन केजरिवाल है जैसे कंस को ये मालूम था कि उसका अंत, उसका विनाश, उसका काल उसकी मृत्यू भगवान श्री कृष्ण के हातों लिखी है और उसने हर संभव कोशिश करी भगवान श्री कृष्ण को हानी पहुँचाने की लेकिन हानी नहीं पहुँचा पाया उसी प्रकार भारतिय जंता पार्टी ये बात जानती है कि उनका अंत और उनका काल अर्विन केजरिवाल है अर्विन केजरिवाल के हातों लिखा इसी लिए वो हर संभव कोशिश करेंगे आम आदमी पार्टी को अर्विन केजरिवाल जी को और अर्विन केजरिवाल जी के एक-एक सिफाही को हानी पहुचाने की लेकिन सफल नहीं होंगे आम आदमी पाटी की बड़ती लोग प्रियत्ता के चलते ये सारे शिगूफे छोड़े जा रहे हैं जिस investigation की हम जिकर कर रहे हैं इस investigation को आप सब जो आज इस भारी तादात में इस आम आदमी पाटी के मुख्याले पर मुझूद हैं आप सब करीब एक साल से इस पूरी investigation को बहुत करीब से देख रहे हैं करीब एक हजार से जादा अफसर इस पूरी जांच परताल में शामिल है 400 से जादा ठिकानों पर इन लोगों ने सर्च किया, सीज किया, रेडे करी कई गवाओं को अपने पास बुला कर उनके बयान दर्च कर आए, कई लोगों को गिरफतार कर लिया लेकिन एक फूटी कौडी अभी तक नहीं ढूट पाए ना इनको मिली, क्योंकि घुटाला हुआ ही नहीं ये बीजेपी के दिमाग का घुटाला है